वहीं खबर भरतपुर से जहां पंचाय चुनाओ की परिणाम आने के बाद के इतवारा में तनाओ हुआ जीते और हारे पृत्याशियों के समर्थक आमने सामने देखे गए वहीं एक दूसरे के साथ मारपीच के बाद फाइरिंग भी हुई आपको बता दें कि पंचाय चुनाओ की परिणाम आने के बाद के इतवाल में तनाओ हुआ फाइरिंग के बाद इलाके में दहशत फैल चुकी है जीते और हारे पृत्याशियों के समर्थक आमने सामने जहां देखे गए वहीं इस बीच उन लोगों ने फाइरिंग भी कि परिणाम आने के बाद के इतवाला में तनाओ एक दूसरे के साथ मारपीट के बाद फाइरिंग को अंजाम दिया गया आपको बता दें कि जीते हुए और हारे हुए प्रद्याशियों के समर्थक में ये मारपीट की गई जिसके चलते इलाके में हडकम मच गया